अपना अपने जून 2024 की तैयारी कर रहा है तो वो भी इस वीडियो को देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर डीप में सब कुछ एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले आपको पता है कि यार चार सब्जेक्ट है, accounting, law, quantitative aptitude, economics. हर कोई सब्जेक्ट जो है वो हंड्रेड मार्क्स ईच का है, है ना, हंड्रेड मार्क्स का है हर कोई सब्जेक्ट। शुरू के जो दो पेपर है यानी कि पेपर वन एंड पेपर टू वो हमारे सब्जेक्टिव पेपर है और पेपर थ्री एंड फोर वो हमारे ऑब्जेक्टिव पेपर है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं मेरे बच्चों कि हमारी अब यहाँ से स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, तो सबसे पहले अगर रिपीटर्स की बात करूं तो बेटा देखो, अब इस समय ना आपको ऐसा नहीं करना है कि यार कुछ भी उठाया और कुछ भी करे जा रहे हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले कॉपी पेन लेना है और देखना है कि मेरे को क्या आता है क्या नहीं आता है, है ना। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखना है क्या आता है और क्या नहीं आता है। सबसे पहले फोकस करना है इस समय, अभी आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो फोकस करना है आपको सबसे पहले स्ट्रॉन्ग एरियाज पे। स्ट्रॉन्ग एरियाज जैसे कि स्ट्रॉन्ग एरियाज आपको चारों सब्जेक्ट के अंदर देखने हैं कि आपके कौन से सब्जेक्ट में कौन से हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये अकाउंट्स के अंदर आपका एनपीओ अच्छा है। एनपीओ अच्छा होने का मतलब क्या है कि आपके कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर है, क्वेश्चन प्रैक्टिस में भी कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट भी इनफ दे रखे हैं, या फिर अगर आप जब भी क्वेश्चन करते हैं तो आराम से एक बार में निकल जाता है, बैलेंस शीट बैलेंस शीट मैच हो जाती है। तो सबसे पहले आपको हर एक सब्जेक्ट के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स, कौन कौन से चैप्टर्स स्ट्रॉन्ग है वो आपको एक पेज पे लिख लेना है और इस समय सबसे पहले उनको रिवाइज करना है। सर सबसे पहले उनको, हाँ जी बेटा, सबसे पहले उनको रिवाइज करना है और अपनी नोट से रिवाइज करना है, कहीं से और कुछ नया करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आपको करनी है उन चैप्टर्स की क्वेश्चन प्रैक्टिस। क्वेश्चन प्रैक्टिस आपके लिए आप आईसीएआई मॉड्यूल के सारे के सारे क्वेश्चंस करेंगे, आईसीएआई मॉड्यूल के, उसके अलावा आरटीपीएमटी पास एग्जाम, या फिर अगर आपके पास परफेक्ट प्रैक्टिस बुक है तो मोर देन इनफ है। अगर आप परफेक्ट प्रैक्टिस बुक ले चुके हैं तो बहुत ही बढ़िया है। परफेक्ट प्रैक्टिस बुक के आप सारे क्वेश्चंस कर लेंगे तो ICAI module, RTPMT, past exam सब कुछ कवर हो जाएगा सिर्फ उस परफेक्ट प्रैक्टिस बुक में, फिर और कुछ करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आपने क्या करा, सबसे पहले आपने फाइंड आउट करे कि मेरे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए उनकी, अपनी या तो आईसीआई से करेंगे या फिर परफेक्ट प्रैक्टिस से, और उसके बाद देना है test, chapter wise test. Sir chapter wise test कहां से दें, और उसको आपको किसी से चेक कराना है, फैकल्टी से चेक कराना है, खुद से अपने दोस्त से चेक नहीं कराना है। अगर आप इतने ही सेल्फ सफिशिएंट होते तो बेटा अब तक सीए की डिग्री घर आ चुकी होती। तो टेस्ट चेक कराना है एक्सपर्ट फैकल्टी से। अब सर इतने सारे टेस्ट कहां से मिलेंगे चैप्टर वाइज, तो उसके लिए आप हमारा 9.0 के अंदर एनरोल कर सकते हैं। 9.0 के अंदर आपको आपको PP books, test papers, live classes, live class की रिकॉर्डिंग, प्री रिकॉर्डेड लेक्चर, हर एक चैप्टर के कंसेप्ट्स और रेगुलर बैचेस आते रहते हैं, doubt sessions, live counselling classes, ये सब कुछ मिल जाता है। तो आप 9.0 के अंदर एनरोल होके ये सारी चीजें कर सकते हैं। मात्र कुछ हजार रुपए के अंदर आप अपना CA Foundation श्योर शॉट निकाल सकते हैं। और साथ ही साथ एक नई चीज और बता दूं कि 15 फरवरी से, फिफ्टींथ ऑफ फैब से आपका नया बैच चालू हो रहा है CA Foundation का। तो जिनका भी नहीं हुआ है या जो भी पहली बार अपना जून में अटेम्प्ट देने जा रहे हैं तो फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए इस 9.0 बैच को और अपनी तैयारी को 100% कर लीजिए। यहाँ पर जो भी मैं बता रहा हूँ वहां पर इन सब चीजों का ध्यान रखा जाएगा। तो सबसे पहले आपने स्ट्रॉन्ग एरियाज को क्या करना है, प्रैक्टिस कर लिया, टेस्ट दे दिया, ठीक है जी। अब टेस्ट के अंदर अगर 80% तक नंबर है तो ठीक है, अगर कम है तो इसका मतलब भाई साहब कंसेप्ट वीक है, कंसेप्ट को अच्छे से देखो। उसके बाद आना है बी कैटेगरी चैप्टर। देखो बेसिकली मैं क्या कह रहा हूँ आपको, एबीसी एनालिसिस करने को कह रहा हूँ। एबीसी एनालिसिस के अंदर क्या है, ए कैटेगरी के अंदर वाले चैप्टर्स हैं जो चैप्टर्स मेरे को आते हैं जिसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। बी कैटेगरी में वाले चैप्टर्स हैं जो मेरे को कंसेप्ट तो आता है बट मेरी प्रैक्टिस की कमी है, और सी कैटेगरी जो मेरे को आते ही नहीं है। तीन कैटेगरी में बांट दिया। सबसे पहले ए कैटेगरी को उठाया, अपने नोट्स से ही रिवाइज करा, क्वेश्चन प्रैक्टिस करे, परफेक्ट प्रैक्टिस की और टेस्ट दे दिया।
खत्म हो गई बात। आप देखेंगे thirty percent to forty percent का सिलेबस यहीं हो जाएगा हर एक सब्जेक्ट का। उसके बाद आएंगे आप बी कैटेगरी पे। बी कैटेगरी वाले चैप्टर्स को आपको रिकॉर्डेड लेक्चर से देख सकते हैं, लाइव क्लासेस से देख सकते हैं, और चाहे तो इन वाले चैप्टर्स की भी आप लाइव क्लासेस देख सकते हैं, बट इसकी खास रिक्वायरमेंट नहीं है अभी, जब तक बैच चालू नहीं हो रहा तब तक आप खुद से कर सकते हैं इन चैप्टर्स को कंप्लीट। फिर वहां पर आपको एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा, उस समय आप कैटेगरी सी वाले चैप्टर्स या बी वाले चैप्टर को एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कर पाएंगे, टाइम दे पाएंगे। अब मैं बात करूँ अगर बी कैटेगरी वाले चैप्टर्स की, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कंसेप्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझना है, पूरे दोबारा से नोट्स बनाने हैं इसके। उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस, परफेक्ट प्रैक्टिस से, एंड then test देना है जो हम चेक करके देंगे और आपको आपकी गलतियां बताएंगे। इसके बिना काम नहीं चलने वाला है। ये तीनों चीजें बहुत ज्यादा प्री रिक्विजिट है, बहुत ज्यादा नेसेसरी है। अब तो समझ लो, अब भी नहीं समझोगे तो कब समझोगे? अटेम्प्ट टू अटेम्प्ट लगते जा रहे हैं बेटा, समझो इस बात को। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, न्यू सिलेबस बच जाएगा और इसके अलावा बच जाएंगे जो अभी तक हमने सी कैटेगरी या जो चैप्टर्स मैंने नहीं करे थे, तो उसके बाद हम इन्हें करेंगे और उनका भी तरीका सेम ही रहने वाला है, concept, question practice and then test. ठीक है जी। अब इसके बाद मैं आपको कहूंगा यहाँ पर आपने एक एनालिसिस करिए हर वीकली बेसिस पे कि मेरे को क्या आ रहा है, मैं क्या क्या कर चुका हूँ, क्या क्या नहीं कर रहा हूँ। जो हम एनालिसिस नहीं करते और उसके बाद पेपर से पहले एक महीने पहले या पंद्रह दिन पहले हमें एहसास होता है कि यार मैंने तो ढंग से पढ़ाई नहीं करी, तो वो आपको यहाँ हफ्ते भर के अंदर ही आपको एहसास हो जाना चाहिए, वो ज़रूरी है। इसके अलावा आप इस तरीके से आप एक अपना हर एक सब्जेक्ट के लिए आप इस तरीके से आप एक फॉर्मेट बना सकते हैं, एक कॉपी लीजिए और ये कि chapter name, concept, practice, test. जब भी जो भी चैप्टर है नाम लिखिए यहाँ पर, जैसे कि फॉर एग्जांपल जर्नल है तो आपने कंसेप्ट करा, कंसेप्ट पे टिक, देन प्रैक्टिस करी, टेस्ट, और उसके बाद टेस्ट। जब ये तीनों चीज टिक हो जाएंगी उसके बाद ही आप नेक्स्ट चैप्टर में मूव होंगे। इस तरीके से आपको पता लग जाएगा कि मेरे कितने चैप्टर एक्चुअल में कंप्लीट है। जब तक किसी भी चैप्टर में तीनों पे टिक ना लगे ना, तब तक उसे कंप्लीट मत मानना, और चाहो तो अब से ये करना स्टार्ट कर दीजिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं हम सब्जेक्ट वाइज के अंदर कैसे कैसे कर सकते हैं, क्या क्या करना है, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं अकाउंट्स की, तो अकाउंट्स का सिलेबस बेटा दो मॉड्यूल में बांटा गया आईसीए की तरफ से, एक है मॉड्यूल वन और एक है मॉड्यूल टू। मॉड्यूल वन की वेटेज की बात करूं तो 45 टू 50 परसेंट है और मॉड्यूल टू की आप कह सकते हैं 50 टू 55 परसेंट है। मॉड्यूल टू में देखने को चैप्टर कम दिख रहे हैं बट अच्छे खासे चैप्टर हैं, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि उसमें कम है। मॉड्यूल वन के अंदर सबसे पहले basic concept, journal, ledger, trial balance, subsidiary, cash book, rectification, BRS, bills of exchange, depreciation, inventory, ये वाले चैप्टर हैं। और यहाँ पर फाइनल अकाउंट्स नहीं आया था, ठीक है जी। यहाँ पर फाइनल अकाउंट्स पहले जो मॉड्यूल टू में था वो मॉड्यूल वन में आ गया था। तो सबसे पहले अकाउंट्स के अंदर मैं यही कहूंगा भाई साहब, अगर आपका अकाउंट्स थोड़ा भी वीक है, थोड़ा भी वीक है ना, तो आप यहीं से चालू करना, journal, ledger, trial balance, subsidiary, cash book से। उसके बाद आप BRS, rectification, depreciation, inventory, bill of exchange को करते करते आगे बढ़ेंगे। मॉड्यूल वन अगर आप देखेंगे ढंग से ना, अगर आप दो सब्जेक्ट के साथ भी स्टार्ट करते हैं तो मॉड्यूल वन को आपको करने में मुश्किल से ट्वेंटी फाइव डेज लगेंगे। आपने थोड़ा बहुत पढ़ रखा अगर ना, तो मॉड्यूल वन को अगर आप थोड़े से सीरियसली ले और अपने अकाउंट्स के साथ, जैसे फॉर एग्जांपल लॉ कर रहे हैं, तो पच्चीस दिन के अंदर आपका मॉड्यूल वन हो जाएगा और लगभग थर्टी फाइव डेज के अंदर मॉड्यूल टू हो जाएगा। जब ये भी वो तब बता रहा हूँ जब मैं आप दो सब्जेक्ट को लेके चल रहे हैं। मॉड्यूल टू की अगर मैं बात करूं तो मॉड्यूल टू में जैसे एनपीओ है, अकाउंट फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड है, अकाउंट फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड नया है। पार्टनरशिप की अगर मैं बात करूंगा तो पार्टनरशिप में आपका यहाँ पर फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप, उसके बाद Fundamental, goodwill, admission, retirement, death, और उसके बाद डिसोल्यूशन इसके अंदर नया आ चुका है। कंपनी के अंदर issue of share, issue of debenture के अलावा क्या है, redemption of preference share, redemption of debenture है, बोनस इशू, राइट इशू जैसे चैप्टर्स हैं। तो अकाउंट्स के अंदर आपको क्या करना है, मॉड्यूल वन से ही स्टार्ट करना है। अभी टाइम है आपके पास, तो आपको ऐसी कोई घबराने की जरूरत नहीं है। अपने बेसिक चैप्टर से उठाइए और उसके बाद आगे बढ़ाइए चीज़ों को, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। और जिसको आते हैं ये वाले चैप्टर उठाइए, रिवाइज करिए और उसके बाद B R S, rectification, depreciation, bill of exchange, final account, इन वाले चैप्टर पे हाथ साफ करो अच्छे से, ठीक है जी। इस तरीके से आप अकाउंट्स में आगे बढ़ेंगे। अकाउंट्स को पास करने का सिर्फ एक ही तरीका है, रोज मान लीजिए कि मेरे को एक से दो बड़े बड़े क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। आपको किसी भी चैप्टर का देखो, अकाउंट्स में सबसे ज्यादा बच्चों को दिक्कत क्यों आती है पेपर के अंदर कि सर पेपर पूरा नहीं हो पाता, लेंथी लगता है। वो इसलिए लगता है मेरे बच्चों क्योंकि आप ना जब क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो यहाँ पर तो रफ में कर रहे हो और पेपर में जाके करना पड़ता है आपको फेयर में प्रेजेंटेशन के साथ। तो जब भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होते हो ना, तो ट्राई करिए कि at least fifty percent of the question आप फुल प्रेजेंटेशन के साथ करिए, जैसा आप एग्जाम में करने वाले हैं। तो यहाँ से आपको प्रैक्टिस की स्पीड थोड़ी सी आ जाएगी। और अकाउंट्स के लिए मैं आपको वही बोलूँगा कि भाई साहब कंसेप्ट समझ लिया, कंसेप्ट आप लाइव क्लासेस से भी कर सकते हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर से भी कर सकते हैं 9.0 के अंदर। और उसके बाद पीपी क्वेश्चन के सारे अगर प्रैक्टिस कर लिए तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और टेस्ट दे दिया, जो भी दिक्कत आई उसको आपको हमसे चेक करा के हमसे उसकी सलाह मशवरा कर लिया डाउट क्लासेस के अंदर, काउंसलिंग क्लासेस में। अकाउंट्स के अंदर यही रहने वाला है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जिनका भी रिपीटर्स है तो उनको मैं बताऊंगा भाई अभी account from incomplete record, partnership का डिसोल्यूशन और ये जो कंपनी के कंपनी के फिर भी बट डिसोल्यूशन और अकाउंट फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड को डायरेक्ट मत हाथ लगाना, पहले बाकी सारी चीज़ों पे हाथ साफ कर लो, उसके बाद आना इस पर, ठीक है, वरना तोते वोते उड़ सकते हैं। पहले जो आता है ना उसको स्ट्रॉन्ग कर लो। अब बात करें अगर लॉ की, लॉ में इस बार बहुत सारे बच्चों को दिक्कत हुई और लॉ का पेपर क्योंकि आउट ऑफ द बॉक्स आ गया, तो बेटा आईसीएआई हमेशा कुछ ना कुछ पेपर कभी ना किसी ना किसी पेपर में तो छेड़खानी करेगा, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं और वो होना भी चाहिए, वरना फिर यार ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, किसको पता लगेगा। अब लॉ की अगर मैं बात करूँ तो भाई साहब इसमें रेगुलेटरी फ्रेमवर्क नया है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर agency, bailment pledge and indemnity and guarantee नया है। इसके अलावा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट नया है, बाकी सब कुछ पुराना है, कोई दिक्कत नहीं है। तो लॉ को के लिए आप ऐसे कर सकते हैं कि रेगुलेटरी फ्रेमवर्क ज़्यादा टाइम नहीं है, एक से दो दिन में हो जाएगा। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अच्छा खासा लंबा है, एक से डेढ़ महीना लग जाता है इसे करने में बच्चों को, कि मतलब एक से डेढ़ महीना इन्हें और एक से डेढ़ महीने में बाकी चैप्टर्स, ऐसे ही होता है इसको, ठीक है। और ये तब बता रहा हूँ जब मैं एक साथ दो सब्जेक्ट लेके चल रही हूँ। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अगर आप कर रखा है तो आप इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से स्टार्ट करिए, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से स्टार्ट करिए, टाइम लगेगा, बट लॉ के अंदर सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रख लो, इस बार भी आपको जो out of the box paper लगा था ना, वो भी पूरा का पूरा परफेक्ट प्रैक्टिस बुक से ही था, वो भी पूरा का पूरा परफेक्ट प्रैक्टिस बुक से था। चाहे आप किसी भी टॉपर का इंटरव्यू उठा के देख लो जिसने लॉ में अच्छा स्कोर करा हो, उससे पूछ लेना भाई साहब क्या परफेक्ट प्रैक्टिस बुक से था, बच्चा कहेगा हाँ सर परफेक्ट प्रैक्टिस से था पेपर। हाँ बच्चों को लगा टफ बट था परफेक्ट प्रैक्टिस बुक से ही था। क्योंकि बेटा पेपर कितना भी टफ आ जाए वो इससे बाहर नहीं आने वाला है, लिटरली इससे बाहर नहीं आने वाला है, चाहे वो फाउंडेशन हो, इंटर या फाइनल हो, इस बात को समझ लो। लॉ के अंदर सिर्फ एक ही रणनीति आपको पास करा सकती है, वो है राइटिंग प्रैक्टिस। अगर रोज थर्टी मिनट्स की आपने राइटिंग प्रैक्टिस कर ली तो कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। सर राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करें?
परफेक्ट प्रैक्टिस है, इसका कोई भी क्वेश्चन उठाइए, मतलब आपने जैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कंप्लीट हो गया तो क्वेश्चन उठाइए और रेगुलर बेसिस पे 30 मिनट राइटिंग प्रैक्टिस को दे दीजिए। रिपीटर्स है उनके लिए मेरी यही सलाह रहेगी कि बेटा रिपीटर्स हो ना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं होने वाली है, अभी आपके पास बहुत टाइम है। आपको जो जो चैप्टर होते जा रहे हैं रिवाइज उसका साथ साथ टेस्ट देते रहो। अभी से अगर एक दिन एक टेस्ट की स्ट्रेटजी अपना ली तो बिलीव मी पास हो जाओगे। तो लॉ के अंदर भाई साहब कहानियां सबको अच्छी लगती हैं, बट आपको क्या करना है, राइटिंग प्रैक्टिस करनी है थर्टी मिनट्स की रेगुलर, चाहे आप पुराने हैं चाहे आप नए हैं इस सब्जेक्ट के लिए, बट आपको यही रणनीति पास करेगी। अगर मैं बात करूं quantitative aptitude maths stats LR, इस बार आप बच्चों की दुख दुख इसमें कम हुई, ज़्यादातर बच्चों के अच्छे नंबर आए, बट भाई साहब आईसीआई कभी भी इस पेपर में मजे ले लेता है और आपकी दुख दुख इसमें हमेशा रहती है, तो कृपा करके इसको हल्के में ना ले, ठीक है ना। इसके तीन पार्ट्स हैं, मैथ्स, स्टैट्स एंड एलआर। सबसे पहले मैं कहता हूँ भाई साहब, अब आपने टॉपर का भी इंटरव्यू सुना, उसने भी बोला कि सर मैंने आपकी स्ट्रेटजी फॉलो करी कि पहले एलआर करा, देन स्टैट्स करा, देन मैथ्स पे आई। तो आप भी पहले एलआर करिए, एलआर के अंदर छोटे छोटे चार चैप्टर हैं, पहले एलआर कर लीजिए। उसके बाद स्टैटिस्टिक्स के अंदर measure of central tendency, dispersion, correlation, regression, statistical description of data, index number, ये करिए। और मैथ्स के अंदर ratio, proportion, indices, logarithm, time value of money करिए। सबसे पहले इसे पक्का कर लिया ना यार, fifty five to sixty marks आपके यहाँ पर ही आ जाते हैं। और उसके बाद बाकी चैप्टर्स करिए आराम से, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। क्यों टेंशन लेनी है मैथ्स स्टैट्स एलआर में कि मेरे को डर लगता है तो, तो हर एक चीज़ का कहीं ना कहीं एक, देखो हर एक ताले की एक चाबी होती है, वैसे ही हर एक चीज़ को क्रैक करने का एक तरीका होता है, एक स्ट्रेटजी होती है। वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यार सब कुछ पॉसिबल है अगर आपने ठान लिया है तो, ठीक है जी। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को आप ऐसे कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, आईसीएआई मॉडल के क्वेश्चन एंड परफेक्ट प्रैक्टिस के क्वेश्चन एंड टेस्ट देना है। हमने बेटा इतने सारे टेस्ट अपने खुद के देने के लिए तो बनाए नहीं है, है ना, कि आके मुकेश सर खुद ही देंगे या मैं खुद दूंगा या चंदन सर देंगे, तो वो आप सबके लिए बनाए हैं, तो उनको दीजिए लगातार, तब जाके फायदा होगा। अराउंड अगर मैं मैथ्स मैथ्स की बात करूं तो मोर देन 150 टेस्ट होंगे सिर्फ मैथ्स मैथ्स में, और उससे ज्यादा ही होंगे शायद। उसके बाद बात करें अगर मैं इकोनॉमिक्स ही, अब इकोनॉमिक्स के अंदर बेटा मैंने कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर रखे हैं। वैसे अगर मैं बताऊं तो फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक के चैप्टर पुराने हैं और उसके बाद बाकी के पांच चैप्टर नए हैं। इंपॉर्टेंट चैप्टर की बात करेंगे तो theory of demand and supply, theory of production and cost, national income, price determination and different market, money market, Indian economy, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है जहां से आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक का पेपर आपको देखने को मिल सकता है। तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बट मैं ये नहीं कहूंगा कि सिर्फ ये कर लो और बाकी छोड़ दो, बाकी चैप्टर भी आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। इकोनॉमिक्स के अंदर ऑब्जेक्टिव पेपर है, परफेक्ट प्रैक्टिस जो हमने इसकी इकोनॉमिक्स के लिए बनाई थी क्योंकि ऑब्जेक्टिव पेपर थे, तो इसके अंदर ये बताया गया है कि बाकी तीन आंसर गलत क्यों है, तो इससे क्या होगा, आपका कंसेप्ट बिल्ड हो जाएगा। तो परफेक्ट प्रैक्टिस बुक और टेस्ट पेपर में हमने आपके लिए इतनी मेहनत कर रखी है, और रिकॉर्डेड लेक्चर के अंदर आपको एक से ज्यादा टीचर्स का ऑप्शन मिलता है, लाइव क्लासेस का ऑप्शन मिलता है, रिकॉर्डेड देख सकते हो, लाइव क्लास की रिकॉर्डिंग देख सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट करे फिफ्टींथ ऑफ फेब से जो बैच चालू हो रहा है उसके अंदर एनरोल हो सकते हैं, और जिसको रिकॉर्डेड से करना है वो तो भाई साहब अभी दस तारीख से ही, ग्यारह तारीख से ही, बारह तारीख से ही जब मर्जी करे तो तब से चालू कर सकता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। तो फटाफट से जाइए, तैयार हो जाइए, ठीक है ना। अब देखो उठना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा और दोबारा से ये जंग जीतनी पड़ेगी। जून 2024 मेरा है और मैं क्लियर करके ही रहूंगा। तो बताइए कि आप में से कौन कौन जून 2024 के लिए 100% तैयार है और वो कहता है कि yes I can do it and I will do it. ठीक है जी, तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, फटाफट से वीडियो का लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा जो भी जून 2024 अटेम्प्ट देने वाले हैं अपना CA Foundation का। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, all the best, जय Shri Shyam, thank you so much.